हेलो फ्रेंड्स, आप लोग को स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, khan sir का न्यू बुक आ गया है 2022 के एडिशन पर। इसमें जो है वो ntpc और ग्रुप डी का पूछा हुआ फिजिक्स का सारे क्वेश्चन दिया हुआ है और जो 21 में एग्जाम हुआ था ntpc का, उसका भी क्वेश्चन इसमें दिया हुआ है। दोस्तों, अगर आप लोग रेलवे या किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं तो फिजिक्स का ये बुक आप लोग पढ़ सकते हैं। आज हम इसका ऑब्जेक्टिव देखने वाले हैं। दोस्तों, अगर आप पार्ट वन नहीं देखें, ये पार्ट वन वीडियो अपलोड है जिसमें हम लोग ntpc और चैप्टर एक सॉल्व किए थे। ntpc और चैप्टर एक उसमें सॉल्व किए थे। आज हम दो चैप्टर सॉल्व करने वाले हैं, यानी चैप्टर दो और चैप्टर तीन। तो आप लोग वीडियो को अंत तक बने रहिएगा। दोस्तों, इसमें जो है चैप्टर वाइज थ्योरी है, उसके बाद उसका ऑब्जेक्टिव है, उसके बाद उसमें न्यूमेरिकल भी है और एक्सप्लेनेशन के साथ दो हज़ार इक्कीस का पूछा हुआ क्वेश्चन भी है। दोस्तों, ये बुक बहुत ही महत्वपूर्ण है ntpc और ग्रुप डी के लिए। तो आइए हम आज चैप्टर दो और चैप्टर तीन सॉल्व करते हैं। उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि रेलवे संबंधित जो भी न्यू बुक आता है उसका सोल्यूशन आप लोग को सबसे पहले मिलता है। तो चलिए सॉल्व करते हैं चैप्टर दो और चैप्टर तीन। दोस्तों, ये बुक जो है वो किरण प्रकाशन के द्वारा तैयार किया गया है। तो चलिए सॉल्व करते हैं। दोस्तों, चैप्टर दो जो है वो कार्य, ऊर्जा और शक्ति, इसका सारे ऑब्जेक्टिव हम लोग देखने वाले हैं। तो चलिए देख लेते हैं। दोस्तों, उससे पहले अगर आप नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस वीडियो का जो लक्ष्य है वो एक हज़ार लाइक का और सिर्फ पाँच सौ सब्सक्राइब का। दोस्तों, सिर्फ पाँच सौ सब्सक्राइब आप लोग कर दीजिए और एक हज़ार लाइक का लक्ष्य रखते हैं। दोस्तों, अगर आप नए हैं तो पाँच सौ सब्सक्राइब में सहयोग कीजिए और सपोर्ट कीजिए, क्योंकि आप लोग के लिए जो भी न्यू बुक आता है उसका सोल्यूशन आप लोग के लिए लेकर आते हैं। तो चलिए सॉल्व करते हैं क्वेश्चन को। देखिए, प्रथम जो क्वेश्चन है कि एक खुली प्रणाली में अधिकतम कार्य के लिए प्रक्रिया पूरी तरह से क्या होनी चाहिए, यानी एक खुली प्रणाली में अधिकतम कार्य के लिए प्रक्रिया पूरी तरह से क्या होनी चाहिए, तो इसका आंसर यानी बी सही हो जाएगा, बी जो कि इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, प्रतिवर्ती। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गिरते हुए पिंड की गतिक और विभव ऊर्जाओं का योगफल होता है, यानी गिरते हुए पिंड की गतिक और विभव ऊर्जाओं का योगफल होता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा, यानी सभी बिंदुओं पर समान होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, सभी क्वेश्चन जो है वो बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, यानी वन लाइनर क्वेश्चन नहीं है। आजकल जो है वो एग्जाम में डिफिकल्ट जो कि साइंस का क्वेश्चन पूछ रहा है, तो आप लोग आप लोग जो है वो डिफिकल्ट क्वेश्चन पढ़ने की कोशिश कीजिए। देखिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि जब एक चल वस्तु की गति दुगुनी की जाती है तो उसकी गतिज ऊर्जा क्या हो जाएगी दोस्तों, यानी वेग को दुगुना करने से उसकी गतिज ऊर्जा जो है वो चौगुनी हो जाएगी, तो इसका आंसर यानी बी हो जाएगा, चौगुनी बढ़ जाती है। दोस्तों, हम लोग न्यूमेरिकल को सॉल्व नहीं करने वाले हैं क्योंकि न्यूमेरिकल का एक सेपरेट वीडियो अलग से लेकर आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि घड़ी में चाबी भरने के बाद उसमें डैश ऊर्जा जो कि भंडारित हो जाती है, तो घड़ी में चाबी भरने के बाद कौन सी ऊर्जा भंडारित हो जाती है, तो इसका आंसर ए हो जाएगा, यानी यांत्रिक ऊर्जा या स्थितिज ऊर्जा दोनों होती है, तो इसका आंसर यानी यांत्रिक ऊर्जा हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि, और अभी तक आप लोग लाइक नहीं की तो जल्दी से एक बार लाइक कर दीजिए, क्योंकि आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण क्वेश्चन होने वाला है। देखिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि किसी गतिशील पिंड का वेग आधा करने से उसकी गतिज ऊर्जा, यानी आधा करने से आधा करने से उसकी गतिज ऊर्जा जो हो जाएगी वो चौथाई हो जाएगी, तो आंसर डी हो जाएगा चौथाई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि दो असमान परिमाण वाले पिंडों की गतिज ऊर्जा समान है तो भारी परिमाण वाले पिंड का होगा। दोस्तों अगर गतिज ऊर्जा समान रहे तो भारी परिमाण जो होगा वो अधिक संवेग का हो जाएगा, यानी गतिज ऊर्जा समान रहने पर भारी परमाणु का पिंड जो होगा वो संवेग का अधिक हो जाएगा। अगर यहाँ संवेग समान रहे तो भारी परिमाण जो होगा दोस्तों वो गतिज ऊर्जा का हो जाएगा। यहाँ पे गतिज ऊर्जा है तो संवेग का भार जो है कि अधिकतम होता है, यानी गतिज ऊर्जा समान रहने पर भारी परिमाण जो है वो गति संवेग का अधिक होगा, तो आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि गुप्त ऊर्जा क्या है, यानी गुप्त ऊर्जा क्या है, तो इसका आंसर हो जाएगा यानी एकांक द्रव्यमान पिंड की अवस्था परिवर्तन के लिए प्रयुक्त ऊर्जा, तो आंसर इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चलती गाड़ी में बैठे आदमी की ऊर्जा होगी, चलती गाड़ी में बैठे आदमी की ऊर्जा होगी, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, नहीं इसका आंसर सी हो जाएगा, गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन गैर पारंपरिक ऊर्जा स्रोत का उपयोग करता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, तो इसका आंसर हो जाएगा यानी सौर लालटेन, जो कि गैर पारंपरिक ऊर्जा स्रोत का उपयोग करता है, तो सी इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए कि उठाए हुए हथौड़े में होते हैं, तो उठाए हुए हथौड़े में क्या होते हैं दोस्तों, तो इसका आंसर यानी गुरुत्वाकर्षण स्थिति शक्ति होता है, या आप लोग स्थिति ऊर्जा भी कह सकते हैं, तो इसका आंसर बी हो जाएगा, गुरुत्वाकर्षण स्थिति शक्ति। दोस्तों सभी क्वेश्चन जो कि अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, तो आप लोग एक बार जरूर देखिएगा। देखिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि कार्य की इकाई क्या होती है, तो कार्य की इकाई सभी लोग जानते हैं कि जूल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि एक व्यक्ति दीवार को धकेलने के लिए दीवार पर बल लगाता है, लेकिन इससे दीवार की स्थिति में कोई परिवर्तन नहीं, नहीं हुआ, तो इसका अर्थ है कि व्यक्ति, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, यानी व्यक्ति कोई कार्य किया नहीं किया, यानी दीवार में कोई परिवर्तन नहीं हुआ, तो आंसर इसका सी हो जाएगा, कोई कार्य नहीं किया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि गुरुत्वाकर्षण के लिए यानी जी गुरुत्व के कारण, गुरुत्व के कारण त्वरण का मान अधिकतम होगा, यानी त्वरण का मान अधिकतम कहाँ होगा, तो इसका आंसर यानी ध्रुवों पर हो जाएगा, तो बी इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि निम्नलिखित में से कौन एक ऊर्जा परिवर्तक नहीं है, कौन एक ऊर्जा परिवर्तक नहीं है, तो इसका आंसर बी हो जाएगा, समतल कांच। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि एक मिसाइल को पलायन वेग से कम वेग के साथ प्रक्षेपित किया जाता है, उसकी गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा का योग होता है, यानी एक मिसाइल को पलायन वेग से कम वेग पर प्रक्षेपित किया जाता है तो उसकी गतिज ऊर्जा और स्थिति स्थितिज ऊर्जा होती है, तो इसका आंसर हो जाएगा यानी ऋणात्मक होती है, तो बी इसका करेक्ट हो जाएगा। देखिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि गतिज ऊर्जा किसके बराबर होता है? तो इसका जो फॉर्मूला होता है दोस्तों वो वन बटे टू एम we square होता है। तो इसका ए सही आंसर हो जाएगा, जो कि दो हज़ार अठारह में पूछा गया क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि गतिज ऊर्जा और यानी स्थितिज ऊर्जा और गतिज ऊर्जा के योग को किस नाम से जाना जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों, इसे हम यांत्रिक ऊर्जा के नाम से जानते हैं। तो डी इसका करेक्ट हो जाएगा। देखिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि नेक्स्ट जो जो मेरा क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सा गति स्थितिज ऊर्जा का उदाहरण नहीं है, यानी स्थितिज ऊर्जा का कौन सा उदाहरण नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा यानी बी, बहता हुआ पानी। दोस्तों ये जो है ये गतिज ऊर्जा का उदाहरण है, ना कि स्थितिज ऊर्जा का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वह बिंदु जहाँ पर एक वस्तु का संपूर्ण भार कार्य करता है उसे क्या कहा जाता है? वह बिंदु जहाँ पर एक वस्तु का संपूर्ण भार कार्य करता है उसे क्या कहते हैं? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? तो इसका आंसर हो जाएगा यानी गुरुत्वाकर्षण का केंद्र कहते हैं। तो ये इसका करेक्ट हो जाएगा। देखिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि स्थितिज ऊर्जा किसके बराबर होता है? तो स्थितिज ऊर्जा जो होता है वो एम जी एच के बराबर होता है। तो डी इसका करेक्ट हो जाएगा, जो कि दो हज़ार अठारह में पूछा हुआ क्वेश्चन है ग्रुप डी में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि तो गिरते हुए नारियल में होता है दोस्तों, तो गिरते हुए नारियल में क्या होता है कि उसमें सिर्फ गतिज ऊर्जा होता है। तो आंसर बी हो जाएगा करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि एक वस्तु की गतिज गतिज ऊर्जा जो है को ज्ञात करने के लिए सूत्र जो हो कौन सा होगा? तो इसका आंसर वन बटे टू एम we square हो जाएगा, यानी गतिज ऊर्जा का सूत्र वन बटे टू एम we square होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि कौन सी कार्य गतिज ऊर्जा का है, कौन सी कार्य जो है वो गतिज ऊर्जा का है? तो इसका आंसर हो जाएगा नहीं बंदूक से निकली गोली, ये भी गतिज ऊर्जा है। तीव्र गति से कार्यरत एक रेलवे स्टेशन इंजन, तो ये भी गतिज ऊर्जा का उदाहरण है। और एक साधारण पेंडुलम की गति, तो दोस्तों ये तीनों जो है वो गतिज ऊर्जा का उदाहरण है। तो आंसर ये हो जाएगा यानी तीनों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि किसी ऊंचाई पर एक वस्तु की स्थिति ऊर्जा को डैश कहते हैं, यानी किसी ऊंचाई पर एक वस्तु की स्थितिज ऊर्जा को क्या कहते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों यानी गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा, तो डी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन ऊंचाई के साथ बढ़ता और घटता है, यानी ऊंचाई के साथ बढ़ता और घटता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर यानी स्थितिज ऊर्जा, यानी स्थितिज ऊर्जा जो है वो गुरुत्वाकर्षण के अनुसार ऊंचाई के साथ घटता है और ऊंचाई घटने पर बढ़ता है, तो इसका आंसर सी हो जाएगा, यानी स्थिति ऊर्जा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न में से किस मामले में किसी व्यक्ति के पास अधिकतम स्थितिज ऊर्जा जो कि होती है, किस मामले में अधिकतम स्थिति ऊर्जा होती है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? यानी छत पर बैठे हुए, छत पर बैठे हुए व्यक्ति के पास अधिकतम जो कि स्थितिज ऊर्जा होती है, तो आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कार्य किस पर निर्भर नहीं करता है, यानी कार्य जो है वो किस पर निर्भर नहीं करता है? तो दोस्तों इसका जो आंसर हो जाएगा दोस्तों, यानी कार्य जो है वो किस पर निर्भर नहीं करता है, तो आंसर संवेग हो जाएगा। दोस्तों कार्य का जो फॉर्मूला होता है वो एफ एस यानी एफ एस कॉस थीटा, यानी थीटा भी दिया हुआ है, एफ एस भी दिया हुआ है, और विस्थापन जो है दोस्तों दूरी एफ एस एस भी दिया हुआ है और बल भी दिया हुआ है, जबकि संवेग जो है दोस्तों ये संवेग नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि कौन सी ऊर्जा की वाणिज्य इकाई है, ऊर्जा की वाणिज्य इकाई तो किलोवाट घंटा हो जाएगा, तो ये इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि जब आप, जब आप एक कॉइल, जब आप एक कॉइल स्प्रिंग को कंप्रेस करते हैं तो आप उस पर काम करते हैं, प्रत्यास्था स्थिति ऊर्जा होगी, तो स्थिति ऊर्जा जो होगी दोस्तों वो क्या हो जाएगी, तो आंसर बढ़ती है। यानी स्प्रिंग में कॉन्फ्रेंस करते हैं तो उस पर जो हम काम करते हैं तो प्रत्यास्थ स्थिति ऊर्जा जो होती है वो बढ़ती है, तो आंसर डी हो जाएगा। देखिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि चलिए नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन देखते हैं। न्यूमेरिकल का दोस्तों बहुत सारे क्वेश्चन जो कि दिया हुआ है। देखिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि किसी पिंड का वेग दोगुना कर देने से उसकी गतिज ऊर्जा, तो उसकी गतिज ऊर्जा क्या हो जाएगी, तो चौगुनी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो कि असत्य कथन है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, नहीं डायनेमो विद्युत ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा में बदलता है। दोस्तों ये जो, जो कि गलत हुआ है दिया हुआ है, डायनेमो जो है वो यांत्रिक को विद्युत को यांत्रिक में बदलता है, जो कि इसमें गलत दिया हुआ है, यानी यहाँ पे यांत्रिक होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलने का साधन क्या है, तो ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में यानी माइक्रोफोन बदलता है, तो आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि घर्षणहीन क्षेत्रीय तल पर, घर्षणहीन क्षितिज तल पर चलती हुई किसी वस्तु की ऊर्जा में किस प्रकार का परिवर्तन होता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा नहीं ऊर्जा अचल रहती है, तो आंसर सी हो जाएगा, ऊर्जा अचल रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में कौन सी, कौन सा शक्ति मापने का मात्रक है, तो शक्ति मापने का मात्रक क्या है दोस्तों, तो आंसर वाट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, टेलीफोन में बातचीत करने में क्या होता है, तो आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, टेलीफोन में बातचीत करने में, तो इसका आंसर हो जाएगा यानी इसका जो आंसर हो जाएगा दोस्तों कि ध्वनि ऊर्जा यांत्रिक ऊर्जा के तहत ऊर्जा के रूप में स्थानांतरित होता है। टेलीफोन में जो है वो ध्वनि ऊर्जा यांत्रिक ऊर्जा के रूप में स्थानांतरित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि एम द्रव्यमान के एक कण को, यानी एम द्रव्यमान के एक कण को रेखीय संवेग यदि पी है तो उसकी गति गतिज ऊर्जा हो जाएगी, तो गतिज ऊर्जा दोस्तों P square by two M हो जाएगा, तो आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि ध्वनि ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा में बदलने वाला यंत्र तो माइक्रोफोन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि स्वतंत्रतापूर्वक गिरती हुई वस्तु में क्या होती है, नहीं स्वतंत्रतापूर्वक गिरती हुई वस्तु में क्या होता है दोस्तों, तो इसका आंसर हो जाएगा यानी गतिज ऊर्जा बढ़ती है और स्थिति ऊर्जा जो है वो घटती है, तो आंसर सी हो जाएगा। देखिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि गतिशील पिंड में नहीं होता है, यानी क्या नहीं होता है गतिशील पिंड में, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों यानी स्थिति ऊर्जा, यानी गतिशील पिंड में स्थिति ऊर्जा नहीं होती है क्योंकि वो, वो गति में है, इसीलिए उसमें स्थिति ऊर्जा नहीं होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यानी कमान कमानीदार घड़ी में संचित ऊर्जा, कमानीदार घड़ी में संचित ऊर्जा होती है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, यानी स्थिति ऊर्जा, तो आंसर सी हो जाएगा, स्थिति ऊर्जा सी इसका करेक्ट हो जाएगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि माइक्रोफोन में किस प्रकार की ऊर्जा का किस प्रकार की ऊर्जा में रूपांतरण होता है, यानी माइक्रोफोन को किस प्रकार की ऊर्जा में रूपांतरण होता है, तो माइक्रोफोन दोस्तों ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरण करता है, तो आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि अंतरिक्ष में रॉकेट में गतिशील व्यक्ति, यानी अंतरिक्ष में रॉकेट में गतिशील व्यक्ति में होता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, यानी उसमें गतिज ऊर्जा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पृथ्वी से कितनी ऊंचाई पर एक किलोग्राम सहित यानी सनती की वस्तु की स्थिति ऊर्जा जो कि एक जूल होगा, दोस्तों ये न्यूमेरिकल है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है किसी पिंड का संवेग यदि दुगुना कर दिया जाए तो उसकी गतिज ऊर्जा, तो गति ऊर्जा हो जो हो जाएगा दोस्तों यानी चार गुना हो जाएगा, बी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि दो भिन्न भिन्न मात्राओं वाले पिंडों की गतिज ऊर्जा का मान बराबर है, उनके संवेग का मान होगा, यानी दो, यानी दो भिन्न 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 मात्राओं वाले पिंड की गतिज ऊर्जा समान है तो उसके संवेग का मान, तो उसके संवेग का मान दोस्तों यानी भिन्न भिन्न होगा और भारी पिंड के लिए अधिक होगा, यानी भिन्न भिन्न होगा और भारी पिंड के लिए अधिक होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि दो भिन्न भिन्न मात्राओं वाले मात्रा वाले पिंडों के संवेग का मान बराबर है तो उसकी गतिज ऊर्जा होगा, यानी संवेग का मान अगर बराबर रहे तो भिन्न होगा और हल्के पिंड के लिए अधिक होगा, तो इसका आंसर बी हो जाएगा। दोस्तों अगर संवेग रहे तो हल्के पिंड के लिए अधिक होगा और गतिज ऊर्जा समान रहे तो भारी पिंड के लिए अधिक होगा। यहाँ पे संवेग दिया हुआ है तो यहाँ पे हल्के पिंड का जो कि वेग अधिक होगा, जबकि अगर गतिज ऊर्जा समान रहे तो यहाँ पे भारी पिंड हो जाएगा। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा नहीं बी, कि संवेग समान है तो हल्के पिंड का हल्के पिंड का जो ऊर्जा होगा वो अधिक होगा, तो बी इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि किसी पिंड शक्ति का मात्रक क्या होता है, तो शक्ति का मात्रक होता है दोस्तों यानी न्यूटन मीटर प्रति सेकंड, तो सी इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि खुले सिस्टम में होने वाली प्रक्रिया जो कि सिस्टम में बड़े पैमाने पर हस्तांतरण की अनुमति देती है वो किस प्रकार के नाम से जाना जाता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, तो इसका आंसर प्रवाह प्रक्रिया होता है, तो ये इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि कण कंपन द्वारा गतिज ऊर्जा के रूप में रूपांतरण का प्रक्रिया क्या है, यानी कण कंपन द्वारा गतिज ऊर्जा के रूप में रूपांतरण की प्रक्रिया क्या है, तो इसका जो आंसर हो जाएगा हो जाएगा दोस्तों यानी प्रवाहकत्व हो जाएगा, तो ये इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि दोस्तों इस चैप्टर में हम इतना ही जो कि ऑब्जेक्टिव था। चलिए नेक्स्ट जो चैप्टर है उसको सॉल्व करते हैं। नेक्स्ट जो चैप्टर दोस्तों है वो गुरुत्वाकर्षण, तो चलिए इसका सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करते हैं। देखिए क्वेश्चन जो है कि एक व्यक्ति तौल मशीन के ऊपर चलती लिफ्ट में खड़ा है, तौल मशीन कम से कम पाठ दिखलाएगी जब, तो कम से कम यानी वजन दिखलाएगी जब, तो इसका आंसर हो जाएगा जब स्वतंत्र रूप से गिरते हुए लिफ्ट में, जब लिफ्ट गिर रहा हो तो उसमें जो है कम जो कि वजन दिखाएगा, तो इसका आंसर डी हो जाएगा, यानी डी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि जब कोई वस्तु चंद्रमा से पृथ्वी पर स्थानांतरित हो जा की जाती है, तो जब कोई वस्तु चंद्रमा से पृथ्वी पर स्थानांतरित की जाती है तो, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा यानी चंद्रमा से पृथ्वी पर लाने में पृथ्वी पर इसका भार जो बढ़ जाता है और द्रव्यमान स्थिर रहता है। दोस्तों किसी भी वस्तु को चंद्रमा से पृथ्वी पर लाते हैं तो उसका भार बदल जाएगा, जबकि द्रव्यमान अगर द्रव्यमान इतना बड़ा है तो इतना ही बड़ा रहेगा, जबकि इसमें जो है भार वो गुरुत्वाकर्षण के कारण बदल जाता है, तो आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विशिष्ट गुरुत्व की इकाई यानी विशिष्ट गुरुत्व की इकाई क्या हो जाएगी, तो इसका आंसर यानी कोई इकाई नहीं, यानी या इसका कोई मात्रक नहीं होता है दोस्तों, तो इसका आंसर डी हो जाएगा, यानी कोई मात्रक नहीं होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लिफ्ट के लिफ्ट के अंदर के आदमी का भार अधिकतम होगा जब, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? जब लिफ्ट ऊपर की ओर त्वरण कर रही हो, यानी भार अधिकतम होगा जब लिफ्ट ऊपर की ओर त्वरण कर रही हो, तो इसका आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण का कितना भाग चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण के सबसे नज़दीक होता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर यानी वन बटे छः हो जाएगा। यानी चंद्रमा चंद्रमा के वजन का पृथ्वी पर वजन एक बटे छः होता है दोस्तों, तो आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, शरीर का वजन होता है, तो शरीर का वजन यानी ध्रुव पर अधिकतम होता है, ध्रुव पर अधिकतम हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि कोई वस्तु अधिकतम भारशील हो जाती है, कोई वस्तु अधिकतम भारशील हो जाती है, तो इसका आंसर निर्वात में, निर्वात में कोई वस्तु का अधिकतम भार हो जाता है, तो आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि पृथ्वी की तल पर एक बालक का भार 600 न्यूटन है, तो चंद्र तल पर उस बालक का भार क्या होगा? दोस्तों चंद्रमा पर जो होता है वो एक बटे छः भार होता है, यानी छः से भाग दे देंगे तो 100 न्यूटन हो जाएगा, तो डी इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चाँद की सतह, यानी चाँद की सतह से यदि एक चट्टान लाया जाता है तो, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका भार बदलता है और द्रव्यमान नहीं, तो आंसर बी हो जाएगा, यानी भार बदलता है और द्रव्यमान नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि निर्वात में यदि तीन वस्तु, निर्वात में यदि तीन वस्तुओं लोहा, कागज और पत्थर को गिराया जाता है तो पृथ्वी पर कौन पहले आएगा? तो दोस्तों पृथ्वी पर यानी तीनों साथ आएगा, तो डी इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि यदि पृथ्वी और सूर्य के बीच की दूरी वर्तमान दूरी की दुगुनी हो जाती है तो सूर्य द्वारा पृथ्वी पर निष्पादित गुरुत्वाकर्षण बल कितना हो जाएगा? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर यानी वर्तमान का एक चौथाई हो जाएगा, तो डी इसका करेक्ट हो जाएगा। देखिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि किसी लिफ्ट में एक व्यक्ति का भार बढ़ जाता है यदि वह, तो इसका आंसर त्वरण के साथ ऊपर की ओर जा रही हो, यानी किसी लिफ्ट में एक व्यक्ति का भार तब बढ़ जाएगा जब त्वरण के साथ ऊपर की ओर जा रही हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, देखिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि मनुष्य में लिफ्ट यानी मनुष्य लिफ्ट में कब अपना भार कम महसूस करता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? जब जब त्वरण के साथ ऊपर जाते हुए समय यानी लिफ्ट में अपना भार कम, कम जो है महसूस करता है, तो आंसर दोस्तों ये हो जाएगा त्वरण के साथ ऊपर जाते हुए समय अपना भार जो कि कम महसूस करता है। देखिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि किसी ऊंचाई से पृथ्वी की ओर यानी स्वतंत्रतापूर्वक गिर रही वस्तु एक समान डैश से गिरती है तो एक समान यानी त्वरण के साथ गिरती है, तो आंसर बी हो जाएगा, यानी एक समान त्वरण के साथ गिरती है। देखिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि यदि दो द्रव्यमानों के बीच दूरी दुगुनी कर दी जाए और उनके बीच गुरुत्वीय आकर्षण होगा, द्रव्यमान के बीच दूरी दुगुनी करने से गुरुत्वीय आकर्षण क्या होता है? तो आंसर एक चौथाई हो जाएगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गुरुत्वाकर्षण के यानी ब्रह्मांडीय नियम के आविष्कारक कौन है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर न्यूटन हो जाएगा, ये इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट, सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण का नियम किसने दिया? तो इसका आंसर यानी बी हो जाएगा, न्यूटन ने दिया था, तो बी इसका करेक्ट हो जाएगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नेक्स्ट है निरंतर गुरुत्वाकर्षण का चिन्ह क्या होता है? तो निरंतर गुरुत्वाकर्षण का चिन्ह होता है दोस्तों यानी जी, कैपिटल जी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि दोस्तों दोस्तों इसमें जो है वो क्वेश्चन कुछ कम दिया हुआ है और न्यूमेरिकल जो है वो बहुत ज़्यादा दिया हुआ है। देखिए क्वेश्चन जो है कि साधारण तुला, साधारण जो तुला है किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो साधारण तुला दोस्तों ये जो है यानी ये बल आघूर्ण के सिद्धांत पर कार्य करता है, यानी साधारण तुला जो है ये बल आघूर्ण पर के सिद्धांत पर कार्य करता है। दोस्तों ये ग्रुप डी के लिए अति महत्वपूर्ण बुक है क्योंकि इसमें न्यूमेरिकल जो है वो बहुत सारे दिया हुआ है, तो आप लोग न्यूमेरिकल के लिए ये बेस्ट बुक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगर किसी पिंड की दूरी यानी पृथ्वी के केंद्र से दुगुनी कर दी जाए, यानी किसी पिंड की दूरी पृथ्वी के केंद्र से दुगुनी कर दी जाए तो उसके भार में क्या परिवर्तन होगा? तो उसके भार में दोस्तों क्या परिवर्तन होगा, यानी चौथाई हो जाएगा, तो इसी इसका करेक्ट हो जाएगा, यानी चौथाई हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि दरवाजे के हत्थे दरवाजे के उस छोर पर होते हैं जब जो यानी कब्जे वाले छोर से अधिकतम दूरी पर हो, क्योंकि तब यानी दरवाजे के हत्थे जो होते हैं दरवाजा के उस छोर पर होते हैं जो कब्जे वाले छोर से अधिकतम दूरी पर हो, क्योंकि तब, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, यानी इसका जो आंसर हो जाएगा यानी तब क्या हो जाएगा, तब वहाँ लगाया लगाव जो है वो आघूर्ण अधिक होता है होता है, तो इसका आंसर डी हो जाएगा। नहीं दरवाजे की जो है यहाँ कब्जा होता है और यहाँ पे जो कि हम लोग पकड़ते हैं तो यहाँ पे कौन सा बल होता है, तो यहाँ पे लगाव आघूर्ण अधिक होता है। क्या होता है, तो लगाव आघूर्ण अधिक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किसी पिंड का भार जिस यंत्र से मापा जाता है उसका नाम है, यानी किसी पिंड का भार जिस यंत्र से मापते हैं उसका उसका नाम क्या है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, तो इसका आंसर यानी कमानदार तुला हो जाएगा, तो ये इसका करेक्ट हो जाएगा, कमानदार तुला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि पृथ्वी के गुरुत्वीय क्षेत्र से बाहर निकलने के लिए पिंड का न्यूनतम प्रारंभिक वेग कितना होना चाहिए, तो इसका आंसर ग्यारह पॉइंट टू के मी पर सेकेंड हो जाएगा, तो ये इसका करेक्ट हो जाएगा ग्यारह पॉइंट टू के मी पर सेकेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि भूपट्टी के नीचे स्थित है, यानी भूपट्टी के नीचे क्या स्थित है, तो इसका जो आंसर हो जाएगा दोस्तों यानी मेटल स्थित है, तो आंसर सी हो जाएगा मेटल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि पृथ्वी के किसी वस्तु का पलायन वेग, पृथ्वी के किसी वस्तु का पलायन वेग होता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा यानी वस्तु के द्रव्यमान से स्वतंत्र होता है, तो सी इसका करेक्ट हो जाएगा। देखिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि गुरुत्वीय त्वरण का मान होता है, यानी गुरुत्वीय त्वरण का मान क्या हो जाएगा? तो आंसर पृथ्वी के अक्षांश पर निर्भर करता है, यानी गुरुत्वीय त्वरण का मान पृथ्वी के अक्षांश पर निर्भर करता है, तो इसका आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि आंतरिक ऊर्जा किसमें सम्मिलित नहीं होता है? आंतरिक ऊर्जा किसमें सम्मिलित नहीं होता है? तो इसका आंसर यानी नाभिकीय ऊर्जा हो जाएगा, ये इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, किसी वस्तु का भार बराबर होता है गुरुत्वीय त्वरण और नीचे दिए गई का गुणनफल, यानी किसी वस्तु का भार जो बराबर होता है यानी गुरुत्वीय त्वरण और किसका गुणनफल, तो गुरुत्वीय त्वरण और द्रव्यमान के गुणनफल को हम भार कहते हैं, गुरुत्वीय त्वरण और द्रव्यमान के गुणनफल को भार कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि बादल वायुमंडल में तैरते हैं अपने किस कारण? तो अल्प घनत्व के कारण, यानी अल्प घनत्व इसका सही आंसर हो जाएगा। वायुमंडल में बादल जो तैरते हैं वो अल्प घनत्व के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी वस्तु का भार पृथ्वी केंद्र पर होता है, तो किसी वस्तु का भार पृथ्वी केंद्र पर दोस्तों यानी शून्य होता है, तो ये इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि किस वस्तु के बीच गुरुत्वाकर्षण बल निम्नलिखित में किस पर निर्भर नहीं करता है? तो किस पर निर्भर नहीं करेगा? तो इसका आंसर उसके द्रव्यमान के योग पर, योगफल यानी उसके द्रव्यमान के योग पर निर्भर नहीं करता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण नियम की, न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण नियम की, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? यानी प्रयोगशाला में पुष्टि की जा सकती है, न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण नियम की प्रयोगशाला में पुष्टि की जा सकती है, तो ये इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि यदि कोई अंतरिक्ष यान पृथ्वी के केंद्र से पृथ्वी के दो अर्ध व्यास दूरी पर हो तो उसका गुरुत्वीय त्वरण क्या होगा? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? तो इसका आंसर यानी दो पॉइंट चार पाँच मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि गुरुत्वीय त्वरण का मान, गुरुत्वीय त्वरण का मान होता है, तो इसका जो आंसर हो जाएगा तो क्या हो जाएगा? यानी गुरुत्वीय त्वरण का मान क्या होता है? तो आंसर हो जाएगा पृथ्वी के अक्षांश पर निर्भर करता है, तो सी इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि निम्न में से किसका केंद्र का द्रव्यमान शरीर के बाहर है, यानी किसका केंद्र का द्रव्यमान शरीर के बाहर है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर यानी एक चूड़ी हो जाएगा, तो सी इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, यदि बल केंद्र के द्रव्यमान पर पड़ता है, यानी बल केंद्र के द्रव्यमान पर पड़ता है तो आर्क क्या होगा? तो आर्क क्या होगा दोस्तों? तो आर्क हो जाएगा यानी शून्य हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि पृथ्वी के उपग्रह की कक्षा का तल होता है, यानी पृथ्वी की उपग्रह की कक्षा का तल होता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो पृथ्वी के केंद्र से गुजरता है, तो ये इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा आयामी स्थिरांक है, यानी कौन सा आयामी स्थिरांक है, तो इसका आंसर स्थिर गुरुत्वाकर्षण हो जाएगा। तो इसका आंसर डी हो जाएगा, स्थिर गुरुत्वाकर्षण। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यदि पृथ्वी अचानक सिकुड़ जाए तो दिन की लंबाई क्या होगा? यदि पृथ्वी अचानक सिकुड़ जाए तो दिन की लंबाई क्या होगा? तो इसका आंसर उसमें कमी हो जाती होती है, तो सी इसका करेक्ट हो जाएगा, उसमें कमी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि अधिकतम व्यास वाला ग्रह, अधिकतम व्यास वाला ग्रह होता है, तो इसका आंसर यानी बृहस्पति हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि एक पत्थर को पृथ्वी के केंद्र तक ले जाए तब, तो यदि एक पत्थर को पृथ्वी के केंद्र तक ले जाए तब क्या होगा? तो इसका आंसर यानी इसका भार जो कि शून्य हो जाएगा, यानी पृथ्वी के केंद्र की ओर लाने पर उसका भार शून्य हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, इसमें जो है इसमें टोटल इतना ही ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दिया हुआ था। नहीं नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि पृथ्वी के ऊपरी भूस्थिर उपग्रह की ऊंचाई लगभग होता है, यानी पृथ्वी के ऊपरी भूस्थिर उपग्रह की ऊंचाई होती है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर यानी छत्तीस हज़ार के मी हो जाएगा। तो डी इसका, तो इसका आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा, यानी छत्तीस हज़ार के मी। दोस्तों इस बुक में जो है वो लगभग दो हज़ार जो कि वन लाइनर क्वेश्चन दिया हुआ है साइंस का। अगर आप लोग वो पढ़ना चाहते हैं तो कमेंट में बताइएगा कि वन लाइनर क्वेश्चन चलाइए। दोस्तों अगर आप लोग को सपोर्ट अच्छा रहे तो हम लोग वन लाइनर जो है इसमें दो हज़ार वो क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, तो आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि डेली हम लोग दो जो है चैप्टर सॉल्व करते हैं फिजिक्स का। तो आप लोग हमारे चैनल से जुड़ जाइए ताकि आप लोग को जैसे वीडियो अपलोड हो आप लोग को नोटिफिकेशन जो है वो तुरंत मिले। और इस वीडियो का जो लक्ष्य था दोस्तों यानी एक हज़ार लाइक का और सिर्फ पाँच सौ सब्सक्राइब का, तो आप लोग जरूर पूरा पूरा कीजिएगा। और हम भी आप लोग के लिए डेली जो है दो प्रैक्टिस सेट लाते हैं और इसका जो, जो दो हज़ार ऑब्जेक्टिव यानी वन लाइनर क्वेश्चन है वो भी आप लोगों के लिए जल्द ही लेकर आएंगे। तो कमेंट में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, तब तक बाय।